हेलो स्टूडेंट्स, इससे पहले वाले वीडियो में हमने यह देखा था कि औद्योगिक समाजशास्त्र क्या है और औद्योगिक समाजशास्त्र की विशेषताएँ क्या हैं। उसी में हम आगे बढ़ते हुए आज हम देखेंगे औद्योगिक समाजशास्त्र के विशेष क्षेत्र क्या है। औद्योगिक समाजशास्त्र के क्षेत्र का अर्थ उस संपूर्ण ज्ञान से है जिसका अध्ययन इसमें होता है। यानी हमें किन क्षेत्रों का अध्ययन करना है, यह विषय क्षेत्र हमें बताता है। औद्योगिक समाजशास्त्र के विशेष क्षेत्र के संबंध में भी समाज वैज्ञानिकों में काफ़ी मतभेद पाए जाते हैं। इसके विशेष क्षेत्र के बारे में जो प्रमुख विद्वानों के विचार हैं, उनमें हम आज तीन विद्वानों की बात देखेंगे। फर्स्ट हम लेंगे मिलर एवं फॉर्म की बात करेंगे। मिलर एवं फॉर्म ने अपनी पुस्तक Industrial Sociology में औद्योगिक समाजशास्त्र के निम्न क्षेत्र बताए हैं। उनमें पहला है कार्य समूह तथा कार्य के मध्य विकसित होने वाले संबंध। यानी विशेष क्षेत्र कौन सा होना चाहिए? कार्य समूह, जहाँ कार्य हो रहा है, तथा कार्य के मध्य, यानी जो जो कार्य हम कर रहे हैं उसके मध्य जो आपस में संबंध विकसित होते हैं उसका वह विशेष क्षेत्र औद्योगिक समाजशास्त्र का है। दूसरा उन्होंने बताया कि कार्य करने वाले व्यक्तियों के समूहों में कर्मचारियों की भूमिका। जैसे हम जानते ही हैं कि कोई भी इंडस्ट्री जब चलती है तो वहाँ ब्यूरोक्रेसी या कर्मचारी तंत्र की मुख्य भूमिका होती है, जो पूरा का पूरा मैनेजमेंट करता है कि किस तरह से क्या कार्य उद्योग धंधों में किया जाएगा, क्या शिफ्टिंग होगी, कौन किस तरह का कार्य करेगा, किसको क्या रोल मिलेगा, किसकी क्या स्टेटस होगा। तो कार्य करने वाले व्यक्तियों के समूह में, यानी जो लोग कार्य कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी तरह का कार्य कर रहे हों, चाहे वो मज़दूर हों, चाहे मैकेनिक हों, चाहे मैनेजमेंट के लोग हों, लेकिन उनके बीच में जो व्यक्तियों के समूह में है, उनमें कर्मचारियों की क्या भूमिका है, किस तरह से वो उस कार्य को पूरा करने में अपनी भूमिका निभाते हैं, यह विशेष क्षेत्र औद्योगिक समाजशास्त्र का होना चाहिए। फिर है मशीन एवं यंत्र वाले समाज का सामाजिक संगठन, यानी मशीन एवं यंत्र वाले यानी उद्योग धंधे। औद्योगिकरण के कारण जो नई नई टेक्नोलॉजी आई है, नई टेक्नोलॉजी होने के कारण आज मशीनीकरण अधिक हो गया है। जहाँ जिस काम को जहाँ चार लोग करते थे, वहाँ वहाँ उस काम का एक मशीन ने बहुत सारे जो कामगार थे उनके काम को अपने हाथों में लेकर जो कार्य है उसका मशीनीकरण कर दिया है। तो मशीन एवं यंत्र वाले समाज का सामाजिक संगठन किस तरह का है, उस क्षेत्र का औद्योगिक समाजशास्त्र में अध्ययन करना चाहिए। इसके पश्चात हम देखेंगे नेक्स्ट बर्नर्स का। बर्नर्स ने भी औद्योगिक समाजशास्त्र के विशेष क्षेत्र को पाँच भागों में विभाजित किया है। इसमें पहला बात कहते हैं, पहली जो उन्होंने पॉइंट दिया है वो कहते हैं नौकरशाही पर आधारित मजदूरों की प्रवृत्तियाँ एवं व्यवहारों का अध्ययन। यानी नौकरशाही पर आधारित, नौकरशाही एक पूरा तंत्र है जो किसी भी व्यवस्था को चलाने के लिए अपना महत्वपूर्ण योगदान देता है। तो नौकरशाही पर आधारित मजदूरों की क्या प्रवृत्तियाँ हैं और उनके व्यवहारों का अध्ययन करना कि उनके व्यवहारों में किस तरह का परिवर्तन आया है या किस तरह की प्रवृत्तियाँ विकसित हुई हैं। साथ ही नेक्स्ट पॉइंट वो कहते हैं कार्यों का अध्ययन कि किस तरह का कार्य औद्योगिकरण में, औद्योगिकरण के कारण किया जा रहा है, उन कार्यों का अध्ययन भी औद्योगिक समाजशास्त्र का विशेष क्षेत्र है। उसके बाद उन्होंने जो नेक्स्ट पॉइंट दिया है वह है व्यवहार करने वाले समूह का अध्ययन, यानी जो व्यवहार करने वाले समूह है उसका अध्ययन और श्रमिकों एवं प्रबंध के पारस्परिक व्यवहारों का अध्ययन इसका विशेष क्षेत्र होना चाहिए। यानी श्रमिक एवं प्रबंध के बीच में किस तरह का संबंध है, किस तरह का पारस्परिक व्यवहार है, उसका अध्ययन औद्योगिक समाजशास्त्र का विशेष क्षेत्र होना चाहिए। नेक्स्ट उन्होंने बोला है औद्योगिक संबंधों का विश्लेषण। जो औद्योगिकरण के कारण जो संबंध थे वे परिवर्तित हो गए हैं कि जहाँ पहले कुटीर उद्योग धंधे थे वहाँ पर संबंध अधिक प्रबल थे, लेकिन औद्योगिकरण के कारण संबंधों का विश्लेषण करना कि औद्योगिकरण के कारण लोगों के आपस में किस तरह के संबंध हो गए हैं, प्राथमिक संबंध हैं या द्वैतिक संबंधों को बढ़ावा मिला है, यह औद्योगिक समाजशास्त्र का विशेष क्षेत्र है। फिर है उद्योगवाद के व्यक्ति पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन कि औद्योगिकरण के कारण जो काम करने वाले लोग हैं उन पर किस तरह का प्रभाव पड़ रहा है, इस प्रभाव का भी औद्योगिक समाजशास्त्र का यह एक विशेष क्षेत्र है कि व्यक्ति पर किस तरह का प्रभाव हो रहा है, व्यक्ति में क्या-क्या सामाजिक परिवर्तन आ रहे हैं, समाज में क्या परिवर्तन आ रहे हैं, यह औद्योगिक समाजशास्त्र का विशेष क्षेत्र में सम्मिलित होना चाहिए। इस तरह से बर्नर्स इन पांच भागों को क्षेत्रों में विभाजित करके बताते हैं। उसके पश्चात हम देखेंगे कि नासो और फॉर्म का क्या मत है। वे कहते हैं कि औद्योगिक समाज के क्षेत्र को बताते हुए वे कहते हैं कि व्यावसायिक समाज विज्ञान की एक उपशाखा है जिसका स्वतंत्र उपक्षेत्र है जो इस तरह से है। यानी औद्योगिक समाज के क्षेत्र को वो व्यावसायिक समाज विज्ञान की एक उपशाखा बताते हैं और कहते हैं कि यह एक स्वतंत्र उपक्षेत्र है। और उपक्षेत्र क्या है ये हम देखेंगे कि कार्य की सामाजिक प्रकृति और उससे संबंधित घटनाओं का अध्ययन, यानी सामाजिक प्रकृति क्या है कार्य करने की और उस प्रकृति से संबंधित, यानी कार्य करने की जो सामाजिक प्रकृति है उससे संबंधित घटनाओं का अध्ययन, जैसे विश्राम अवकाश तथा बेरोजगारी आदि का अध्ययन कि व्यक्ति विश्राम अवकाश में किस तरह का व्यवहार करता है, साथ ही बेरोजगारी के समय किस तरह की समाज सामाजिक प्रकृति और सामाजिक घटनाएँ उत्पन्न होती हैं।
फिर है व्यक्तिगत व्यवसायों का अध्ययन कि व्यक्ति किस तरह का व्यवसाय करता है या व्यक्ति का जो व्यक्तिगत अध्ययन है वो उसका प्रभाव व्यवसायों पर किस तरह से पड़ रहा है। नेक्स्ट हम देखते हैं व्यावसायिक संरचना तथा व्यक्तिगत व्यवसाय की सामाजिक संरचना का अध्ययन। कि इसमें हमें व्यावसायिक संरचना और साथ ही व्यक्तिगत व्यवसाय की सामाजिक संरचना का अध्ययन करना चाहिए। कि आज हम ये देखते हैं कि जैसे जैसे कार्य संबंधों में परिवर्तन आता है या उत्पादन के तरीकों में परिवर्तन आता है तो व्यावसायिक संरचना में परिवर्तन आता है और जो व्यक्तिगत व्यवसाय की जो सामाजिक संरचना है उसमें भी परिवर्तन आता है। तो हमें इसके विषय क्षेत्र में इसका भी अध्ययन करना चाहिए। साथ ही व्यावसायिक संरचना का विश्लेषण भी किया जाना चाहिए, उसका एनालिसिस करना चाहिए कि किस तरह की जो लोगों की व्यावसायिक संरचना है उसमें क्या परिवर्तन आया है और उस, उन परिवर्तनों के कारण समाज में किस तरह का परिवर्तन हुआ है। इस तरह से औद्योगिक समाजशास्त्र के क्षेत्र में व्यावसायिक संरचना का भी विश्लेषण किया जाना चाहिए। उसी तरह से नेक्स्ट पॉइंट बोलते हैं कि एक विशेष व्यवसाय का सामाजिक सदस्य के रूप में अध्ययन करना चाहिए कि जो यह जो विशेष व्यवसाय जो होता है औद्योगिक समाजशास्त्र में, उसमें एक सामाजिक सदस्य के रूप में भी अध्ययन करना चाहिए औद्योगिक समाजशास्त्र को। तो इस तरह से हम देखते हैं कि औद्योगिक समाजशास्त्र के यह विशेष क्षेत्र बताए हैं। साथ ही स्पॉल्डिंग की हम बात करें तो वो कहते हैं कि औद्योगिक समाजशास्त्र एक विशेष विज्ञान है जो औद्योगिक समाज के संगठन तथा उसमें विभिन्न भूमिका निभाने वाले व्यक्तियों के पारस्परिक संबंधों और क्रिया प्रतिक्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन करता है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि औद्योगिक समाजशास्त्र की विषय वस्तु औद्योगिक समाज है, जिसमें संबंधों का कोई प्रतिमान होता है जिसे संगठन कहते हैं। उसमें विभिन्न संस्थाएँ, समितियाँ एवं समूह शामिल होते हैं।
औद्योगिक समाजशास्त्र में संगठन की प्रक्रियाओं, संस्थाओं, समितियों एवं समूहों का अध्ययन किया जाता है। इस तरह से हम देखेंगे कि औद्योगिक समाजशास्त्र का विषय क्षेत्र क्या है। मैं आशा करती हूँ कि आपको विषय क्षेत्र समझ में आया होगा। अगर आपके कुछ डाउट्स हैं तो आप हमसे पूछ सकते हैं और साथ ही आप घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और साफ सफाई का विशेष ध्यान रखिए, बार बार हाथ धोते रहिए और जो भी गवर्नमेंट की तरफ से जो कहा गया है कि आपको क्या क्या सावधानी बरतनी है, उन सभी का आप बच्चों ध्यान रखिए। Thank you.